यूट्यूब के चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। आज हम यहाँ पर 2015 का पेपर करेंगे, उसमें मैथ का पोर्शन देखते हैं। 2011 से लेकर 2022 तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अगर आपको चाहिए तो जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप परचेज़ कर सकते हैं। केवल एक सौ अट्ठारह रुपये में आपको बुक मिल जाएगी, जिसमें 2011 से लेके 2022 तक के सभी पेपर होंगे। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते, अपने पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसमें दिया गया है पहला क्वेश्चन जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है। पहला ऑप्शन दिया गया है इसमें तीन घंटे चौदह मिनट बराबर एक सौ चौरानवे मिनट। सेकंड ऑप्शन में दिया गया है दो किलोग्राम तीस ग्राम बराबर दो हज़ार तीस ग्राम। तीसरा ऑप्शन दिया गया है इसमें तीन लीटर अस्सी मिलीलीटर इक्वल तीन सौ अस्सी मिलीलीटर। चौथा ऑप्शन दिया गया है इसमें दस सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल बराबर है सौ सेंटीमीटर लंबाई तथा जीरो पॉइंट जीरो वन मीटर चौड़ाई वाले आयत का क्षेत्रफल। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, तीन लीटर अस्सी millilitre equal तीन सौ अस्सी मिलीलीटर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा जो है उसका ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, तीन लीटर अस्सी मिलीलीटर इक्वल तीन सौ अस्सी मिलीलीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा one one zero triple one को इलेवन से भाग देने पर प्राप्त भागफल व शेषफल का योगफल है। इसमें हमें डिजिट दी है, जो संख्या दी गई है वो ये ग्यारह जीरो वन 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 को कितने से भाग देना है, ग्यारह से भाग देने पर भागफल व शेषफल का योगफल पूछा गया है। क्या पूछा गया है, भागफल व शेषफल का योगफल पूछा गया है। इसमें ऑप्शन दिया गया है, पहला ऑप्शन देखते हैं। पहले ऑप्शन में दिया गया है एक एक जीरो एक एक, दूसरे ऑप्शन में दिया गया है एक एक जीरो जीरो एक, तीसरा ऑप्शन हमारा है एक जीरो एक जीरो एक, चौथा ऑप्शन है हमारा एक जीरो जीरो एक एक। जो इसका राइट आंसर होगा option number fourth, option number जो फोर्थ है हमारा वो सही है, one zero zero one one is the correct answer. Question number second का option number second, question number second का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है, one zero zero one one is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा गुणनफल one zero two into two zero one में से क्या घटाया जाए ताकि वन नाइन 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 प्राप्त हो।
क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें जो हमें संख्या दी गई है उसमें क्या पूछा गया है? गुणनफल पूछा गया है। दो संख्या है इसमें एक सौ दो गुना दो सौ एक में से क्या घटाया जाए ताकि जो आए या यानी एक नौ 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 प्राप्त हो। ऑप्शन फर्स्ट देखते हैं। ऑप्शन फर्स्ट में पाँच सौ तीन दिया गया है, ऑप्शन सेकंड में छः सौ दो दिया गया है, ऑप्शन तीन में एक सौ तीन दिया गया है और चौथे ऑप्शन में चार सौ एक दिया गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा, पाँच सौ तीन इज़ अ करेक्ट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का हमारा आंसर फर्स्ट है, पाँच सौ तीन इज़ अ करेक्ट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, दो और दो तिहाई समकोणों में डिग्रियों की संख्या है। किसकी संख्या पूछी गई है? समकोणों में डिग्रियों की संख्या पूछी गई है। चलिए देखते हैं इसके ऑप्शन, इसमें क्या क्या ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन दिया गया है दो सौ चालीस, दूसरा ऑप्शन दो सौ सत्तर दिया गया है इसमें, तीसरा ऑप्शन एक सौ अस्सी दिया गया है, चौथा ऑप्शन दो सौ दस दिया गया है। जो इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्थ का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा दो सौ चालीस is a correct answer. Question number fourth का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है, दो सौ चालीस इज़ अ राइट आंसर. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, एक लीटर जूस का डिब्बा घनाकार आकृति का है और उसका आधार वर्गाकार जिसकी माप आठ गुना आठ सेंटीमीटर है। डिब्बे में जूस की गहराई सेंटीमीटर में किसके अधिक समीप होगी? पहला ऑप्शन दिया गया इसमें ट्वेंटी, सेकंड ऑप्शन दिया गया ट्वेंटी टू, थर्ड ऑप्शन दिया गया सिक्सटीन, फोर्थ ऑप्शन है एटीन। क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर होगा option number three, sixteen is a correct answer. Question number five का हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड जो है sixteen is a correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला ऑप्शन दिया गया इसमें तीन विषम संख्याओं का गुणनफल एक सम संख्या है। सेकंड ऑप्शन दिया गया एक सम संख्या और एक विषम संख्या का अंतर एक सम संख्या हो सकता है। थर्ड ऑप्शन है दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योगफल एक सम संख्या है। चौथा ऑप्शन दिया गया इसमें तीन विषम संख्याओं का योगफल एक सम संख्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योगफल एक सम संख्या है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा वो सही है, दो विषम संख्याओं और एक सम संख्या का योगफल एक सम संख्या है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन, Six two five one, six five two one और फाइव सिक्स टू वन में पाँच के स्थानीय मानों का योगफल है। तीन संख्या दी गई है इसमें और तीनों में हमें पाँच के स्थानीय मानों का जो योगफल है वो पूछा गया है। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है पाँच सौ पचास, दूसरा ऑप्शन पंद्रह, तीसरा ऑप्शन पचपन पचास, चौथा ऑप्शन पचास पचास। जो क्वेश्चन नंबर सेवन है उसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री होगा, पचपन पचास is a correct answer. Question number seven का ऑप्शन नंबर थ्री हमारा सही है, पचपन पचास is a correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, प्राथमिक स्तर पर टेनग्राम बिंदु के खेल, प्रतिरूप इत्यादि का प्रयोग विद्यार्थियों की सहायता करते हैं। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें मूलभूत संक्रियाओं को समझने में, सेकंड ऑप्शन है स्थानिक समझ की योग्यता में वृद्धि के लिए, तीसरा ऑप्शन है इसमें संख्याओं की तुलना का बोध विकसित करने में, चौथा ऑप्शन है परिकलन कौशलों के संवर्धन में। क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर सेकंड सही है हमारा, स्थानिक समझ की योग्यता में वृद्धि के लिए। क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की पाठ्यचर्या अपेक्षाओं के साथ मेल नहीं खाता है? पहला ऑप्शन है इसमें भिन्न को पूर्ण के अंश के रूप में प्रदर्शित करना तथा सरल भिन्नों को व्यवस्थित करना। सेकंड ऑप्शन है इसमें वर्गीकृत आंकड़ों के निरूपण का विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना। तीसरा ऑप्शन है इसमें दैनिक जीवन की तार्किक कार्य प्रणाली तथा गणितीय सोच के बीच संयोजन का विकास। चौथा ऑप्शन दिया गया है इसमें मानक परिकलन प्रणाली से संख्या संबंधी संक्रियाओं के करने में भाषा और प्रतीक चिन्हों का विकास। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइन है, जो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? Fourth, option number second. Question number nine का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है, वर्गीकृत आंकड़ों के निरूपण का विश्लेषण करना तथा निष्कर्ष निकालना। क्वेश्चन नंबर नाइन का कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, गणित की शिक्षा का मुख्य ध्येय है। शिक्षा का मुख्य ध्येय पूछा गया है इसमें पहला जो ऑप्शन है ज्यामिति के प्रमेयों और उनके प्रमाणों को स्वतंत्र रूप से सर्जन करना। सेकंड ऑप्शन दिया गया इसमें विद्यार्थियों को गणित समझने में सहायता करना। तीसरा ऑप्शन है उपयोगी क्षमताओं को विकसित करना। फोर्थ ऑप्शन दिया गया इसमें बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना। क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है, बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना। क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, एक शिक्षिका गणित के संप्रत्यों को सिखाते हुए खोज परक उपागम का उपयोग करती है, विद्यार्थियों की व्यवहारिक क्षमताओं का उपयोग करती है और उनको चर्चा में शामिल करती है। वह इस युक्ति का प्रयोग किस लिए करती है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया गया इसमें गणित शिक्षण के उच्चतर उद्देश्य की प्राप्ति के लिए। सेकंड ऑप्शन दिया गया इसमें विद्यार्थियों में व्यवहारिक क्षमताओं के विकास के लिए। ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा एक निश्चित प्रकार की सोच व तार्किकता विकसित करने के लिए। ऑप्शन नंबर फोर्थ है हमारा इसमें गणित शिक्षण के संकीर्ण उद्देश्य की प्राप्ति के लिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, एक निश्चित प्रकार की सोच व तार्किकता विकसित करने के लिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एक शिक्षिका कक्षा फिफ्थ की शैलजा से एक आकृति की परिमाप के बारे में पूछती है। वह शैलजा से उसके हल को अपने शब्दों में बताने को भी कहती है। शैलजा समस्या का सही हल करने में सक्षम थी, परंतु उसकी व्याख्या करने में सक्षम नहीं थी। यह शैलजा की निम्न विशेषता प्रदर्शित करता है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें कम आत्मविश्वास स्तर तथा कम गणितीय कौशल। सेकंड ऑप्शन दिया गया इसमें परिमाप के संप्रत्यय की कम समझ परंतु अच्छी मौखिक योग्यता। तीसरा ऑप्शन दिया गया इसमें निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और निम्न स्तरीय गणितीय प्रवीणता। फोर्थ ऑप्शन है इसमें निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और उच्च स्तरीय गणितीय प्रवीणता। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है, निम्न स्तरीय भाषा प्रवीणता और उच्च स्तरीय गणितीय प्रवीणता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा गणित की पाठ्य पुस्तक में विभिन्न प्रकरणों में खंड अभ्यास समय को समावेशित करने का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें विद्यार्थियों को आनंद व मस्ती प्रदान करना। सेकंड ऑप्शन है दैनिक जीवनचर्या में बदलाव करना। थर्ड ऑप्शन है समय का बेहतर सदुपयोग सुनिश्चित करना। ऑप्शन नंबर फोर्थ है विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है, विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ऑप्शन नंबर जो फोर्थ दिया गया वो हमारा सही है, विस्तृत अधिगम अवसर प्रदान करना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्राथमिक अवस्था में गणित में रचनात्मक मूल्यांकन में अंतर्निहित है। अंतर्निहित है। चलिए देखते हैं क्या है। अधि पहला जो ऑप्शन दिया गया इसमें क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में पहला जो ऑप्शन है वो देखेंगे। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें अधिगम में असंगति को और शिक्षण में कमियों को पहचानना। सेकंड ऑप्शन दिया गया इसमें सामान्य त्रुटियों को पहचानना। ऑप्शन नंबर थर्ड है क्रिया प्रणाली के ज्ञान और विश्लेषणात्मक प्रतिभाओं की परीक्षा। ऑप्शन नंबर फोर्थ है विद्यार्थियों के ग्रेड श्रेणी और रैंक स्थिति। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है, अधिगम में असंगति को और शिक्षण में कमियों को पहचानना।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कक्षा में गणितीय मनोरंजन कक्षा में गणितीय मनोरंजनात्मक क्रियाकलाप तथा चुनौतीपूर्ण ज्यामितीय पहेलियाँ संबंधी क्रियाकलाप महत्वपूर्ण है क्योंकि पहला ऑप्शन दिया गया इसमें वे गणित में कम सफल शिक्षार्थियों तथा मंद गति से सीखने वाले शिक्षार्थियों में रुचि उत्पन्न करने में सहायक होते हैं। ऑप्शन सेकंड, वे विद्यार्थियों को उनकी गणित कक्षा की एकरूपता तथा दैनिक चर्या के कारण होने वाली ऊब से बाहर लाते हैं। ऑप्शन नंबर थर्ड, वे अप्रतिभाशाली शिक्षार्थियों को उचित अवसर प्रदान करते हैं। ऑप्शन फोर्थ, वे प्रत्येक शिक्षार्थी की स्थान स्थानिक व विश्लेषणात्मक योग्यता के संवर्धन में सहायक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है। वे प्रत्येक शिक्षार्थी की स्थानिक स्थानिक व विश्लेषणात्मक योग्यता के संवर्धन में सहायक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का right answer option number four. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Next question, question number sixteen, वैदिक गणित आजकल विशेष रूप से प्राथमिक विद्यालय के बच्चों में बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है। इसका प्रयोग निम्नलिखित में से किसके विकास संवर्धन में होता है? पहला ऑप्शन दिया गया इसमें विद्यार्थियों की गणित में परिकलन प्रक्रिया की समझ। सेकंड ऑप्शन है विद्यार्थियों के गणित में समस्या समाधान कौशल। ऑप्शन थर्ड विद्यार्थियों की गणित में एकाग्रता। ऑप्शन फोर्थ गणित में गणना के कौशल तथा गति। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है, गणित में गणना के कौशल तथा गति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है हमारा। चलिए next question, question number second, Akanksha गणित की एक अच्छी अध्यापिका बनना चाहती है। गणित की अच्छी अध्यापिका के लिए आवश्यक है कि उसके पास पहला ऑप्शन है इसमें अच्छा संप्रेषण कौशल तथा बंद अंत वाले प्रश्नों का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। सेकंड ऑप्शन गणितीय विषय वस्तु को वास्तविक जीवन से जोड़ने के लिए अवधारणात्मक ज्ञान, समझ और योग्यता होनी चाहिए। ऑप्शन थर्ड है हमारा संख्या पद्धति, बीजगणित तथा ज्यामिति का अच्छा ज्ञान होना चाहिए। ऑप्शन फोर्थ बिना समय लगाए समस्याओं सवालों को हल करने की योग्यता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है, गणितीय विषय वस्तु को वास्तविक जीवन से जोड़ने के लिए अवधारणात्मक ज्ञान, समझ और योग्यता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन, एक अध्यापिका अपनी कक्षा में गुना को बार बार किए जाने वाले जोड़ के रूप में बता रही है। उसके बाद समान संख्या की वस्तुओं का समूहन कर गुना के रूप में बताती है। तत्पश्चात चिन्ह गुना से जो मल्टीप्लाई का साइन है से परिचित कराती है तथा अंत में गुणनफल पता करने के लिए आड़ी तिरछी रेखाओं अथवा माचिस की तीलियों की सहायता से एक छोटा एक छोटा क्रियाकलाप कराती है। यहाँ अध्यापिका कर रही है। पहला ऑप्शन है गणित में कम सफल बच्चों के लिए उपचारात्मक युक्तियाँ प्रदान करना। सेकंड ऑप्शन है कक्षा को आनंददायी बनाने के लिए तरह तरह के प्रस्तुतिकरण। थर्ड ऑप्शन है मूर्त से अमूर्त संप्रत्यय की ओर के रूप में एक पाठ का विकास। ऑप्शन फोर्थ विभिन्न अधिगम शैलियों तथा विभिन्न अधिगम शैलियों वाले शिक्षार्थियों का ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर एटीन का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, मूर्त से अमूर्त संप्रत्यय की ओर के रूप में एक पाठ का विकास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर एटीन का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कक्षा पाँच, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, कक्षा पाँच ए के तेरह विद्यार्थी तथा कक्षा पाँच ब के कक्षा ए और बी है, इसमें कक्षा ए के तेरह विद्यार्थी, कक्षा बी के पंद्रह विद्यार्थी एक लेखन प्रतियोगिता में हिस्सा लेते हैं। उनके द्वारा अर्जित अंक इस प्रकार है। कक्षा पांचवी के जो ए के बच्चे हैं वे देखो चौ उसके जो है अंक दिए गए हैं चौदह छः पंद्रह बारह ग्यारह ग्यारह सात नौ सत्रह तेरह तीन दस अट्ठारह। कक्षा पांचवी जो बी है उसका देखते हैं तेरह नौ जीरो सात चौदह छः जीरो नौ सोलह नौ तेरह सोलह पाँच अट्ठारह ग्यारह। दिए गए आंकड़ों से आप क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? पहला ऑप्शन है इसमें दोनों विभागों का प्रदर्शन समान रहा क्योंकि दोनों विभागों के द्वारा प्राप्त अधिकतम अंकों का मान अट्ठारह है। सेकंड ऑप्शन है कक्षा पाँचवीं ए का प्रदर्शन बेहतर रहा क्योंकि क्योंकि पाँचवीं ए का औसत प्राप्तांक अधिक है। तीसरा ऑप्शन है दोनों विभागों का प्रदर्शन समान रहा क्योंकि दोनों विभागों के द्वारा प्राप्त कुल अंक बराबर है। ऑप्शन फोर्थ है हमारा दोनों विभागों का प्रदर्शन समान रहा क्योंकि दोनों विभागों के द्वारा प्राप्त अंकों का औसत एक सा है। जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, कक्षा पांचवी ए का प्रदर्शन बेहतर रहा क्योंकि कक्षा पांचवी ए का औसत प्राप्त अंक अधिक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number twenty, question number जो ट्वेंटी है इस तरह का क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है। हमने जितने भी पेपर किए उसमें से एक क्वेश्चन मिलता ही है। किसी में एक बटे चार पूछ लेते हैं, किसी में एक बटे छः पूछ लेते हैं। इस तरह का क्वेश्चन हमें हर पेपर में मिला है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या पूछा गया है, छः बटे पाँच में कितने एक बटे दस है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें आठ, दूसरा ऑप्शन दिया गया पाँच, तीसरा ऑप्शन बारह, चौथा ऑप्शन दस। क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी है वो हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
क्योंकि इस तरह के मेथड से कोई ना कोई क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है बार बार, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका जो ऑप्शन नंबर थर्ड होगा वो हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर थर्ड सही है, ट्वेल्व यानी कि बारह कक्षा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, बारह इज अ करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, एक रेलगाड़ी एक स्टेशन से छः बजकर चौदह ए एम पर चलकर अपने गंतव्य स्थान पर तेरह घंटे अड़तालीस मिनट के पश्चात पहुंच जाती है। गंतव्य स्थान पर पहुंचने का समय है। पहला ऑप्शन है इसमें आठ बजकर दो मिनट पी एम, दूसरा ऑप्शन है आठ बजकर बारह मिनट पी एम, तीसरा ऑप्शन दिया गया इसमें सात बजकर दो मिनट पी एम, चौथा ऑप्शन है सात बजकर बारह मिनट पी एम। ट्वेंटी वन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा आठ बजकर दो P M. Question number twenty one का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है, आठ बजकर दो P M is a correct answer. Next question, question number twenty two, twenty one और फोर्टी नाइन के बीच सेवन के गुणजों का योगफल डिवाइड पच्चीस और तीस का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड बराबर है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें पैंतीस, दूसरा ऑप्शन सैंतीस, तीसरा ऑप्शन चौदह, चौथा ऑप्शन इक्कीस। चौथा जो ऑप्शन दिया गया है इक्कीस दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ है, इक्कीस is a correct answer. Question number twenty two का फोर्थ ऑप्शन हमारा सही है, twenty one is a correct answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, इसमें पूछा गया छियानवे के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योगफल है। पहला ऑप्शन दिया गया दो सौ इक्यावन, दूसरा ऑप्शन दो सौ बावन, तीसरा ऑप्शन एक सौ पचपन, चौथा ऑप्शन एक सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वो हमारा सही है, दो सौ बावन is a correct answer. Question number twenty three का ऑप्शन नंबर सेकंड सही है हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number twenty four, question number twenty four में क्या पूछा गया है? राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा दो हज़ार पाँच के अनुसार विद्यालय में गणित शिक्षण का संकीर्ण उद्देश्य है। पहला ऑप्शन दिया गया इसमें रे, रे पहला जो ऑप्शन है इसमें रैखिक बीजगणित से संबंधित दैनिक जीवन की समस्याओं की शिक्षा। सेकंड ऑप्शन है इसमें संख्यात्मक कौशलों का विकास। तीसरा ऑप्शन है बीजगणित पढ़ाना। चौथा ऑप्शन है परिकलन व मापन पढ़ाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है, संख्यात्मक कौशलों का विकास। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है, संख्यात्मक कौशलों का विकास is a correct answer. Question number twenty four का option number second right answer है। Next question, question number twenty five, Ravi के पास तीन दर्जन चॉकलेट है, उसने उनका एक तिहाई भाग अपने पड़ोसी को, एक छठवां भाग रेहाना को और एक चौथाई भाग अपनी बहन को दे दिया। उसके पास अब कितनी चॉकलेट बची है? पहला ऑप्शन दिया गया इसमें नौ, दूसरा ऑप्शन दस, तीसरा ऑप्शन छः, चौथा ऑप्शन आठ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का राइट आंसर होगा नौ। पहला ऑप्शन जो दिया गया है नौ is a correct answer. Question number twenty five का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है। इससे क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी फाइव है इस तरह का इम्पोर्टेंट, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इस तरह के मेथड से क्वेश्चन आता ही आता है। किसी में चॉकलेट दे देते हैं, किसी में फ्रूट्स का फ्रूट्स दे देते हैं, किसी में मतलब इस तरह का जो मेथड से क्वेश्चन आता ही आता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है हमारा, इसका जो मेथड है वो इम्पोर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, एक वर्ग का परिमाप चवालीस सेंटीमीटर है। एक आयत का परिमाप इस वर्ग के परिमाप के बराबर है। आयत की लंबाई वर्ग की भुजा से पाँच सेंटीमीटर अधिक है। वर्ग और आयत के क्षेत्रफलों सेंटीमीटर स्क्वायर में का योगफल है। पहला ऑप्शन दिया गया है इसमें दो सौ सत्रह, दूसरा ऑप्शन है दो सौ उनतीस, तीसरा ऑप्शन है एक सौ उनहत्तर, चौथा ऑप्शन एक सौ चालीस। जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स है यानी कि ट्वेंटी सिक्स बैठता है हमारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है, दो सौ सत्रह is the correct answer. Question number twenty six का राइट आंसर क्या होगा? दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह है करेक्ट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, एक बच्चा जिस अवस्था में सभी संख्या संबंधी संक्रियाओं को करने में सक्षम है तथा भिन्नों के संप्रत्यय की व्याख्या करने में सक्षम है वह अवस्था है। पहला ऑप्शन दिया गया है विभाजनात्मक अवस्था, दूसरा ऑप्शन है संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा ऑप्शन है आरंभिक अवस्था, चौथा ऑप्शन है परिमाणात्मक अवस्था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा सही है, संक्रियात्मक अवस्था is a correct answer. Question number twenty seven का ऑप्शन नंबर सेकंड सही है हमारा, संक्रियात्मक अवस्था इज अ करेक्ट आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए question number twenty eight, minus one plus twelve three plus four minus five plus six minus seven plus dot plus dash plus एक हज़ार का मान क्या है? पहला ऑप्शन दिया गया पाँच सौ, दूसरा ऑप्शन दो हज़ार, तीसरा ऑप्शन जीरो, चौथा ऑप्शन एक दिया गया है। इसमें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है, पाँच सौ इज़ अ करेक्ट आंसर. चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लास्ट सेकंड क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, आकृतियों की इकाई से अध्यापक विद्यार्थियों से आकृतियों के उपयोग की सहायता से किसी भी चित्र की रचना करने के लिए कहता है। इस क्रियाकलाप से।
निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य प्राप्त किया जा सकता है? पहला ऑप्शन है अनुप्रयोग, दूसरा ऑप्शन ज्ञान, तीसरा ऑप्शन समझ बोध, चौथा ऑप्शन रचना या सर्जन। को इस क्वेश्चन नंबर जो लास्ट सेकंड है हमारा ट्वेंटी नाइन जो क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर फोर्थ सही है, रचना सर्जन is a correct answer. Question number twenty nine का ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं जो हमारा लास्ट बचता है थर्टी क्वेश्चन, जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है इसे देखते हैं। कक्षा फोर्थ का छात्र अर्जुन संख्या प्रणाली से संबंधित सभी प्रश्नों का उत्तर मौखिक रूप से दे सकता है, परंतु संख्या प्रणाली पर आधारित समस्याओं के हल लिखने में गलतियां करता है। लिखने में उसकी त्रुटियों को सुधारने के लिए सबसे अच्छी उपचारात्मक तकनीक है। पहला ऑप्शन दिया गया है उसे दस अभ्यास परीक्षाएं देना। सेकंड ऑप्शन है वास्तविक जीवन के अनुभवों को गणितीय संकल्पनाओं के साथ संबंधित करना। तीसरा ऑप्शन दिया गया इसमें उसको एक कार्यपत्रक देना जिसमें समस्याएं आंशिक रूप से हल की गई हो और उसे खाली स्थान भरने हो। ऑप्शन नंबर फोर्थ है संख्या प्रणाली की समस्याएं हल करने के लिए एक से अधिक तरीके सिखाना। क्वेश्चन नंबर थर्टी का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन बचा है उसका ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, उसको एक कार्यपत्रक देना जिसमें समस्याएं आंशिक रूप से हल की गई हो और उसे खाली स्थान भरने हो। क्वेश्चन नंबर थर्टी का ला जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है उसका ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा सही है, उसको एक कार्यपत्रक देना जिसमें समस्याएं आंशिक रूप से हल की गई हो और उसे खाली स्थान भरने हो। जैसे कि आप सभी लोग देख ही रहे हो कि बार बार जो रिपीटेड क्वेश्चन है सिर्फ उनकी संख्याएं चेंज करके हमें मिल रहे हैं। तो प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रीवियस ईयर के पेपर हमें करनी चाहिए दो हज़ार ग्यारह से लेकर कहाँ से कहाँ तक, दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक जितने भी पेपर हुए हैं वे सभी आपको एक ही जगह यानी कि एक ही बुक में मिल जाएंगे। कितनी कीमत पे? सिर्फ एक सौ अट्ठारह रुपये में। कितने रुपए में? एक सौ अट्ठारह रुपये में, मात्र एक सौ अट्ठारह रुपये में आपको दो हज़ार ग्यारह से लेकर दो हज़ार बाईस तक जितने भी पेपर हुए हैं वे मिल जाएंगे। प्रीवियस ईयर के जो पेपर होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसमें से कुछ ना कोई ना कोई मतलब जितने भी पेपर हुए हैं उसमें से कुछ क्वेश्चन हमें एग्ज़ाम में देखने को मिलते ही हैं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके परचेज़ कर सकते हैं। कीमत बहुत ही कम है। एग्ज़ाम का जो फॉर्म है, जो CTET का फॉर्म है वो बारह सौ रुपये उसकी फ़ीस है। अगर हम बार बार बारह सौ रुपये देंगे तो चलिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जिससे आपको आगे की वीडियो मिलती रहे। Thank you.